आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में 5G टेक्नोलिजी ताखिर की वज़ा क्या है और एलन मक्स ने ट्रॉम का अकाउंट बहाल कर दिया और आईफोन 10 लाग का हो गया क्या आप अब 20 को खरीदेंगे पाकिस्तान में अदम एतमात और दरामदात परबंदी और महंगाई की वज़ा है और पीटिये ने सर्वेरी कोट गूमत को भेज़ दी है जिसमें बताया गया है कि महंगाई और लोड शेडिंग इसमें ताखिर की वज़ा है जून 2023 में पाकिसान में लांच कर दिया जाएगा और पीटिये ने कहा है कि इस गौर्मेंट के जादा टेक्स भी ताखिर की वज़ा है अलाइन मक्स ने ट्रॉम्प का अकाउंट बहाल कर दिया है ट्रॉम्प का अकाउंट इस्टियाल अंगेस बियारात की वज़ा से ब्लॉक किया गया था जिसको अब अनब्लॉक कर दिया गया है अलाइन मक्स ने ट्विटर पे एक पोल कर वाया था जıs में ट्रॉम का अकाउUNτ बहाल करने की बात की गई थी सर्वेय रिपोर्ट के नतीजे में ट्रॉम का अकाउUNT बहाल कर दिया अप्ल आइफोन ने कुछ अर्वारीं आइफोन 14 और फोरेंग प्रो लाँच किया है और अब सुनने में आ रहा है कि आईफोन 15 सीरीज भी लांच किया जा रहा है एपल ने अब दो खुद इस बात के तद्दीख नहीं की है लेकिन मुखतले वेब साइट पे इस बात की अफ़ाएं गर्दिश कर रही है और आइफोन 15 लॉंच क्या जा रहा है और आइफोन 15 के फीचर्स क्या होंगे और इसके प्राइस क्या होंगे और सुने में आ रहा है कि आईफोन 15 दस लाग क्या है क्या अब इसको भी महनगा कहेंगे